नमसकार दोस्तों, स्वागत है हमारे यट्यूब चैनल में दोस्तों केसे आप सभी? उमीद करते हैं कि भगवान महाकाल के आसिम आसिरबाद से आप बहुती अच्छे होंगे और अपने घर में मंगल में होंगे जी हाँ दोस्तों हम आप सभी को बता दें की अब आपके दुसमनों की उल्टी चाल पड़ गई है जी हाँ दोस्तों और आप आप जिस बात से बहुत परिसान थे उससे सामना अब आपका होने वाला है आने वाले अगले पांच दिनों के अंदर आप लोग जिस चीज से भाग रहे थे वे अब आपकी पूरी जिन्दगी को बदल कर रखने वाली है जी हाँ दोस्तों क्योंकि ये घटना आपके जीवन में कुछ ऐसी घटना लेकर आएगा जो इश्यपाले साइधी आपने देखी हो और आपने सुनी हो जी हाँ दोस्तों बिल्कुल ही सही सुना है आपने दोस्तों आप कई चीजों को लेकर प्रशन हैं और आप कई चीजों को लेकर आप बहुती दुखी भी रहते हैं तो दोस्तों ऐसी मुसीवतों से यदि आप बचना चाहते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप सुरू से लेकर आंध तक बिलकुली ध्यान से देखिएगा ताकि हर समस्या से आपको छुटकारा मिल सकी जिहां दोस्तों और एक उपाई भी बताएंगे जो कि दोस्तो इतना सकती साली है कि जिसके बारे में हर कोई नहीं जानता है जो जानता है वो किसी को बताता नहीं है लेकिन दोस्तों हम ये देखते चले आ रहे हैं कि आप अपने जीवन काल में बहुती दुख और तकलीप का शामना कर रहे थी और दोस्तों वो वही कारण था कि हर एक प हर एक विशे पर गहराई से हम चर्चा करने वाले हैं इसे भी महतपुन दोस्तों ये बात है कि जिलनगों के कुंडली में राजयोग निर्मान नहीं हुआ है उन राजयोग का सुक केसे प्राप्त हो सकता है केसे आप अपने जीवन काल में काम्यावी हासिल कर सकते हैं जिहां दोस्तों आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुती ज़्यादा महतपुन होंगे और आपके भविसे के लिए बहुती ज़्यादा लापकारी सावित होंगे तो दोस्तों इन्हें बिल्कुली मिशना करें और थोड़ा सा समय निकाल कर इस वीडियो को सुरू से आ बात खई है कि कभी भी अपने दुस्मन पर अपने सत्रू पर दोबारा भरोसा ना करना क्योंकि जो दुस्मन है वह वही काम करेगा जो उन्हें पसंद है एक बर मुझ से मिठा बोल देने से उनका सभाव नहीं बदलता उनका आदत नहीं छोड़ता जी हां दोस्तों उसका ज करके रखा है आपने देखा है कि पिछले समय में आपने कितनी मेहनत किया है कितनी सारी समस्यां का आपने शामना किया है और अपने जीवनकाल में इतनी खुस्यां हासिल किये हैं लेकिन दोस्तों अगर आप इनसे अपने खुस्यां को नहीं बचा पाएं तो दोस्तों यह आपकी सबसे बड़ी बेव कूफी होगी, जिहां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि, समय रहते इस इनसान से आप अपने आपको बचा लें, या फिर अपने जीवनकाल से इस इनसान को बिलकुली निकाल कर फेंग दें, जिहां दोस्तों, दोस्तों इसी में आपकी भलाई है आपकी जीवनकाल की आपकी घर परिवार की ही भलाई है जी हाँ दोस्तों हम आप सभी को बता दें की आखिर कब तक आप अपने जीवनकाल में इतनी सारी दुखों को झेलते रहेंगे आपको भी तो जीने का अधिकार है जी हाँ दोस्तों दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आपका मन बहुती स्वास्थ और साफ रहता है और आप हमेशा चाहते हैं कि किसी से भी ना लेना देना हो और नहीं लड़ाई जगडे में पड़ें और अपने जीवन काल में आगे बढ़ते रहें तरक्की करते रहें औ और लोगों दोरा मान परतिष्था प्राप करते रहें जी हाँ दोस्तों लेकिन दोस्तों इस दुनिया की सोच आपके जैसा नहीं है आप चाहते हैं कि सभी के साथ मिल जुल कर रहें लेकिन दोस्तों कुछ लोग ऐसे होते हैं कोई ऐसा दुस्मन है जो आपके कारियों से जलते हैं आपके तरिकी से जलते हैं आपके अच्छा रहन सहन परिबार के साथ अच्छा मेल मिलाब से वह लोग जलते हैं और आप चाहकर भी उनसे पास रहना मुश्किल हो जाता है क्योंकि दोस्तों उनके अंदर आपके परती बहुती गलत भावना होती है जिहां दोस्तों तो दोस्तों समय रहते इस वेक्ति को आप अपने जीवनकाल से निकाल कर फैक देना है जी हाँ दोस्तों तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप बिल्कुली मेशना करें और दोस्तों सुरू से आँ तक बिल्कुली ध्यान से दिखियेगा बिल्कुली ध्यान से समझेगा जीहां दोस्तों क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम आप सभी को वह सभी महतपुन जानकारी देंगे कि केसे आप इस व्यक्ति को अपने जीवनकाल से निकाल सकते हैं केसे आप इनकी पहचान कर सकते हैं कि आखिर यह व्यक्ति कौन है आखि चीवनकाल को इस व्यक्ति से केसे बचा सकती हैं तो दोस्तों सभी जानकारी बहुती गहरी तरीके से गरह गोचर के अनुसार बनाए गए हैं तो दोस्तों वीडियो को सुरू से आंध तक बिल्कुल ध्यान से देखिएगा क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महतपुन जानकारी को भी जानेंगे कि ये समय आपको किन-किन छेतरों को लेकर शाब्दान रने होंगे कौन से कार आपके लिए भागे साली होंगे और किन छेतरों में आपको कार करने से लाग की प्राप्ति होगी और भगवान महाकाल के आसिम आसिरवाद से आपके घर के महौल में परवारिक जीवन में आपके परतेग छेतर में क्या-क्या खुस खबरी क्या-क्या बदलाब होंगे तो दोस्तों अंत तक देखिएगा उशे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में सच्चे मन से जय महाकाल लिखेंगे दोस्तों महाकाल का आसिम आसिरवाद आप सभी को पराप्त होगा खुस या आना आपके घर में परारम हो जाएगे तो दोस्तों जरूर ही लिखिएगा और यदि आप इस चैनल पर नई हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें साथे बेल आइकन क प्रेश करके और पर्च लेट कर लें तो अज दोस्तों बात करते हैं शुरुआत करते हैं भोलेनाद के एक बहुत अच्छे ज्यान से और यह ज्यान अगर आप अपने दिमाग में बठा लिए तो दोस्तों आगे चल कर कोई भी दुख तकलिव कोई भी समस्या नहीं गौर्ण से तुमारे भीतर ही उसकी कारण मिलेगा उन कारणों को छोड़ दो क्योंकि जिनसे दुख पैदा होता है उन कारणों को किये जाने का क्या पर्योजन है जिनसे सिर्व जहर के फल लगते हो उन बीजों को क्यों तुम बोते हो और दोस्तों आप भी अपने जीवन काल से निकाल कर फेंग दें क्योंकि आगे चलकर ये धोखा ही देंगे जिहां दोस्तों तो दोस्तों भगवान भोलेनात का यह ज्यान अगर आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों बीडिये को एट प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और कॉमेंड बोक्स में इनके लिए जै भोलेनात दोस्तों भोलेनात का आसिम आसिरवात आप सभी को प्राप्त होगा जिहां दोस्तों तो यह दोस्तों इससे के साथ बात करते हैं कि आखिर यह कौन वेक्ति है जो आपको ये दुनिया से उठाना चाहता है कि दोस्तों चोर को खासी और संत को दासी मुसिवत म प्यार देने से बेटा बिगड़े भेत देने से नारी लोग देने से नोकर बिगड़े धोखा देने से यारी जिहां दोस्तों गुन मिले तो गुरु बनाओ चीत मिले तो चेला बनाओ मन मिले तो मित्र बनाओ वर्ना रहो अकेला जिहां दोस्तों तो अब बात करते हैं कि आ आप अपने जीवन काल में अभी तक पीछे क्यों हैं अब अपने जीवन काल में आगे बढ़ क्यों नहीं पा रहे हैं क्या गलती आप कर देते हैं जो कि दोस्तों दुनिया भी आपको एक अच्छा इंसान नहीं समझती जिहां दोस्तों दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो आपके गुप्त बात होती है जो राज की बात होती है जो दोस्तों आप अपने जीवन काल में जो आगे काम करना चाहते हैं सिक्रेट बात करना चाहते हैं तो दोस्तों वह अपने दुसमन को साथी को बता देते हैं जिहां दोस्तों इससे भी दोस्तों आपके जीवन में और सी गलतियां नहीं करनी चाहिए तो आई दोस्तों बात करते हैं पूरे विश्थार से दोस्तों आपको बता दे की पिछले कुछ सालों से इस रासी कि जो लोग हैं जो आपके thyroid में सच्थ से जैदा परेशान जहां दोस्तों बर्मार में विश्च में कुल जितनी भी रासियां है समस्त रासियों में से आपकी ही एक रासि एक लोता ऐसी है जिनके पिछले कुछ वर्स बहुती जादा दुखत विते हैं और साथी दोस्तों बहुती मुसीवतों का सामना भी आपने किये हैं इसे में दोस दोस्तों आपकी जीवन काल में शंकट आने वाली है जहां दोस्तों पर दोस्तों इस वार जो आपकी उपर शंकट आने वाले हैं जो मुसीवते आने वाली है इनमें आपकी ही गलतिया छूपी भी दिख रही है जहां दोस्तों आपको बता दें कि दोस्तों आपका नेचर बह लेकिन दोस्तों इनके साथ ही साथ जो भी आपके संगे समंदी हैं, जो भी आपके पास रहते हैं, जो भी आपके दिल के करीब रहते हैं, दोस्तों आप भी उनसे अपने जीवन की जो भी बाते हैं, जो भी आने वाले क्रिया कलापे हैं, उन सभी की जो बाते हैं, आपने जी जीवन काल में जो भी शमसियां आ रही हैं नहीं से शुरुवात होती है जहां दोस्तों आपको बतादे कि सबसे पहले बेक्ति आपके बारे में जानता है कि आप किस परकार के इंसान हैं फिर दोस्तों धेरे-देरे आपके साथ रहकर उनका देखने का नजरिया बन जाता है और दोस्तों वे आपसे ही जलन सिल के भावनाओं से बहुत कुछ करने का प्रयास करते हैं और दोस्तों आप इन बातों को शमय शमय पर नदर अंदाज करते आ रहे हैं दोस्तों याद किजिए कि पिछले समय अंतराल में भी आपके जीवन काल में ऐसे कई लोग आए हैं ज दोस्तों बहुत ही परकार के कार भी किये हैं आपके सामने अच्छे बनने के कार भी वो लोग करते हैं और दोस्तों फिर आप उनके दिल को उनके आगे हार बेटते हैं तो दोस्तों ये आपकी सबसे बड़ी गलती है क्योंकि दोस्तों भगवान सिर्किर्शन जिकाते हैं कि क उन्पर बिल्कुल इभास ना करें तो दोस्तों आपको अपने जीवण काल में इन बातों को याद रखना है कि जो इंसान आपको जीवण काल में कभी भी धोका दिये हैं कभी भी आपको चल किये हैं तो दोस्तों उस इंसान की अब एक बार सिर्फ पहचान करना है और दोस्तों उनसे आपको दूर जाना है जहां दोस्तों उनसे आपको बात भी नहीं करनी है जिससे दोस्तों आप उनको अपने जीवन काल में निकाल सकते हैं और दोस्तों यही लोग होते हैं जो दोस्तों कर आपके उपर च्छल करते हैं आपके जीवन काल में एक परकार के टोने टोटके करते हैं जिनसे दोस्तों आपको छती आपको नुक्सान होते हैं तो दोस्तों आपको अपने जीवन काल में इन बातों को याद रखना है गलतियों को बिल्कुल भी नहीं करना है इसके उपरा तो दोस्तों आपके लिए आपके जीवन काल में एक और ऐसी बाते हैं जो कि आपके लिए सटिक हैं कि दोस्तों कोई भी इंसान जब आपसे कुछ रुपया मांगते हैं जहां दोस्तों कोई भी इंसान इमोशनल होकर आपसे कोई कार करने के लिए काता है तो दोस्तों आप इ उन्हें ना कहने की हिमत आपको अंदर नहीं होती है लेकिन दोस्तों आप इनके पीछे की बात को च्छान भी नहीं करते हैं जहां दोस्तों कई बार एसे ही लोग हैं जो कि दोस्तों आपको धोखा देने के चकर में रहते हैं और फिर दोस्तों आप जब उनको पेसे दे देत तो दोस्तों, फिर कई दिनों के बाद आप देखते हैं कि आप उनके नजरों में बुरे बन चुके हैं। जहां दोस्तों तो दोस्तों आप अपने जीवन काल में इन बातों को ध्यान रखना है। कि पेसे से लेन देन आप ना करें क्योंकि दोस्तों आज की इस दोर में पेसा बहुत ही अच्छा है तो एक तरफ से बहुत ही बुरा भी है जहां दोस्तों जहां पेसे हमारे जीवन की सभी एक्छाएं पूरी करती है वहीं दोस्तों दूसरी और हम किसी को पेसे देते हैं तो तो दोस्तों हम चाहे कितना भी अच्छा कारे क्योंना कर लें, दोस्तों हम उनकी नजरों में आखिर गिर ही जाते हैं, वे हमसे नजरें चुराने लगते हैं, जितना पहले बात करते थे, दोस्तों वह बात करना छोड़ देते हैं, तो दोस्तों ऐसे जीवन की हालात हो जाती तो दोस्तों आप इन बातों को ध्यान रखें अगर आप दोस्तों इन में कोई भी कार करते हैं तो दोस्तों वह व्यक्ति आपके लिए कुछ गलत कार कर देता है तो दोस्तों आपको इन बातों को बहुत ही ध्यान रखना चाहिए कि अपने जीवन काल में कोई भी करीबी लो क्योंकि दोस्तों ऐसे ही गलतिया होती है चोंकि आपके जीवन काल में आप करते आते हैं और दोस्तों वो आगे चल कर वही गलती विशा लूप धारन करके आपके जीवन काल में कई परकार के समस्याव का कारण बन जाते हैं जिहां दोस्तों और यही लोग आगे चल कर आप स दोस्तों के साथ बात करते हैं कि आपके जीवन काल में आपके घर परिवार में किसने जादू टोना किया है और आखिर इनसे बचने के लिए आपको कौन से उपाय को करना चाहिए। दोस्तों आपके घर में किसी का जादू टोना हुआ है जहां दोस्तों तो दोस्तों इनसे बचने के लिए आपको कौन से उपाय को करना चाहिए। और किसी ने काला जादू कर दिया है दोस्तों उनका नकात्म परभाब धीरे धीरे खत्म होने लगता है और घर का बातावरन बहुती जादा प्रेम पूर्ण होने लगता है। और दोस्तों हम आपको एक मंतर भी बताने वाले हैं जो कि दोस्तों आपको आपने जीवन काल में करना है। जहां दोस्तों शह ओम नमा भागवते रुद्राए नमा कोशिशी नमो जोती मंत गाय नमो रुद्राए नमो शिद्धी स्वाहा। तो दोस्तों उमीद करते हैं कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो यदि अच्छी लगी हो तो दोस्तों बीडियों को एक प्यारा सा लाइक अवस्य कर दें और दोस्तों इनके लिए लिख दें जै मा काली और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें दल्लेवाद